नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। नंद के आनंद भयो जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की। हाँ हाँ मुझे पता है आज कृष्ण जी का जन्मदिन नहीं है, लेकिन कृष्ण का जन्म ही नहीं होता तो कुदरत का जन्म कैसे होता, गायों की रक्षा कैसे होती, आप और हम मिलकर गोवर्धन कैसे पूछते। दीपावली के अगले दिन जिसे अन्नकूट कहा जाता है, जिसे गोवर्धन पर्वत की पूजा की जाती है, जिसे नन्हे से कृष्ण ने अपनी छोटी सी उंगली पर उठा लिया था, उस पर्वत की पूजा करने के लिए, कुदरत की पूजा करने के लिए और गायों की रक्षा करने के लिए कन्हैया हर वक्त हर बार आए हैं आपकी और मेरी रक्षा करने के लिए। क्या ये गोवर्धन पर्वत की पूजा, अटकुन, अन्नकूट की पूजा आपकी मेरी जिंदगी में इतना महत्व रखती है? क्या हमें ये पूजा करनी चाहिए या सिर्फ हमें लक्ष्मी से मतलब है? भाई लक्ष्मी आ गई, हमने तिजोरी के अंदर अपनी पोटली रख ली, हमने चांदी का सिक्का ले लिया, पतिदेव ने सोने का सेट दिला दिया, बस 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 हो गया। अभी क्या करना है बाकी चीजों से कर कर? क्या ये गोवर्धन पर्वत की पूजा हमारे यहाँ तो नहीं होती। अगर आपके यहाँ ये पूजा नहीं भी होती तो भी आपको इस बार ये पूजा करनी चाहिए। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी। इस वक्त आप अपना और मेरा दोनों का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे परिवार को शत शत प्रणाम, नमन और आपका स्वागत। प्लीज ये पूजा जरूर कीजिएगा। अगर आप धनवान हैं तो भी, औलादवान हैं तो भी, भाग्यवान हैं तो भी, और अगर आप दुखी हैं तो भी, अगर आप बीमार हैं तो भी, अगर आप स्वस्थ हैं तो भी। बड़ा सिंपल सा फंडा है, आसान से उपाय है। गोब गाय और गोबर की पूजा की जाती है। गाय के गोबर को गोवर्धन पर्वत बनाया जाता है और उस पर्वत से पूजा की जाती है, भगवान की आराधना अर्चना की जाती है, भगवान को कड़ी चावल का भोग लगाया जाता है, अन्न को कूट कूट कर भोजन बनाया जाता है। गोवर्धन पर्वत की परिक्रमा करने के लिए लाखों लोग वृंदावन, मथुरा वृंदावन जाते हैं। लोग इस दिन पशुओं की पूजा करते हैं, लोग इस दिन कुदरत की पूजा करते हैं, लोग इस दिन पेड़ पौधों की पूजा करते हैं, लोग इस दिन पशुओं को सजाते हैं, उनके ऊपर दुशाला उड़ाते हैं, उन पर चुन्नी उड़ाते हैं, गायों की सेवा होती है, लोग गाय को गले लगाते हैं। इस दिन लोग गाय की, पशु की, उनके पैर धुलाते हैं गायों की। लोग गाय की मिट्टी की थोड़, गाय के पैर की मिट्टी लेकर थोड़ी सी उसे अपने घर की तिजोरी में रखते हैं। लोग इसे अपने ऑफिस में रखते हैं। लोग गायें दान करते हैं। लोग गो, गोवर्धन पर्वत जाते हैं। मैं भी गोवर्धन पर्वत की पूजा करती हूँ। हमारे सोसाइटी में मंदिर के सामने गोवर्धन पर्वत बनता है, बड़ा सुंदर बनता है, कौड़ियों से उनकी आंखें बनाई जाती हैं, उसमें मैं झंडा लगाती हूँ, खील पतासे, दूध, कड़ी चावल सब कुछ बनता है हमारे घर में। अन्नकूट का भोजन बनाया जाता है, गायों को श्रृंगार किया जाता है, आप खुद सस्ते संवरते हैं। शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा गोवर्धन उत्सव के नाम से बनाई जाती है। इसे राजा बलि उत्सव भी कहा जाता है। राजा बलि से इसी दिन भगवान ने जो है वो तीन पद भूमि मांगी थी, तो इसे राजा बलि का वो भी माना जाता है, जयंती भी माना जाता है। आ, इस बार गोवर्धन पर्वत पूजा जो है वो चार बज के शाम को छह बजे है। संध्या के बाद मत कीजिए, कोशिश कीजिए कि संध्या जब हो रही हो चार से छह के बीच में कीजिए। इस दिन अन्नकूट पर्वत की पूजा की जाती है, इसमें पार्वती माँ की भी पूजा की जाती है, इसमें कुदरत और प्रकृति की पूजा की जाती है। आप पीपल के पेड़ लगवाइए, तुलसी के पेड़ लगवाइए, केले के पेड़ लगाइए, अशोक के पेड़ लगवाइए, बरगद के पेड़ लगवाइए, शम्मी के पेड़ की पूजा कीजिए, आंवले के पेड़ की पूजा कीजिए, बेहद ही अच्छा रहता है। इस दिन वरुण देव, इंद्र देव, अग्नि देव की उपासना भी की जाती है। भगवान श्री कृष्ण की पूजा विशेषकर की जाती है। इस दिन घर में अलग-अलग तरह की मिठाइयाँ बनती हैं। लोग भगवान को मोरपंख बांसुरी अर्पण करते हैं। लोग भगवान को मक्खन मिश्री का भोग लगाते हैं। घर के मुख्य दरवाजे पर लोग इस दिन गोबर से स्वास्तिक बनाते हैं, लेकिन जिन लोगों को गोबर को टच करने में तकलीफ होती है उन्हें ये कोई उपाय नहीं करना चाहिए। आपको इस दिन गाय मिट्टी वाली दान जरूर करनी चाहिए। असली गाय और बछड़ा दान कर सके तो बहुत अच्छा, नहीं तो कम से कम मिट्टी की गाय दान करनी चाहिए, मोरपंख दान करना चाहिए, काजल दान करना चाहिए, बांसुरी दान करनी चाहिए, भगवान को मक्खन मिश्री का भोग लगाना चाहिए, तुलसी के पौधे दान करने चाहिए। आपको तुलसी के पेड़ की इस दिन परिक्रमा करनी चाहिए। ये दिन खास है उनके लिए जिन्हें संतान की प्राप्ति नहीं हो रही या जिनकी संतान पर किसी तरह की विपत्ति आई हुई है, तो वो श्री कृष्ण भगवान की पूजा कर कर अपने संतान पर आए हुए कष्टों को दूर कर सकते हैं। इस दिन मंदिरों को फूलों से सजाना चाहिए। इस दिन मंदिरों के अंदर दिए जलाने चाहिए। दूध, दही, शहद, शक्कर, घी मिलाकर पंचामृत बनाकर इस दिन गोवर्धन पर्वत की जब परिक्रमा करें तो ये पंचामृत की लहर छोड़ते हुए आपको इसकी सात परिक्रमा करनी चाहिए। गंगा जल, तुलसी दल मिलाकर आपको इस दिन स्नान करना चाहिए या बीमार व्यक्ति को स्नान कराना चाहिए या ऐसी स्त्री को स्नान कराना चाहिए जिसे संतान की प्राप्ति नहीं हो रही। आपको क्लिंग कृष्णाय क्लिंग का जाप करना चाहिए ग्यारह माला। आपको पंचामृत सफेद शंख में डालकर श्री कृष्ण भगवान के मंदिर में उस व्यक्ति के हाथ से रखवा देना चाहिए जिसके ऊपर बेहद ज्यादा कर्जा हो रहा है और जो शायद कर्जे के चक्कर में सुसाइड तक करने के बारे में सोच रहा है। इस दिन गाय को स्नान करवाना चाहिए, इस दिन गाय की परिक्रमा करनी चाहिए, इस दिन गाय के पैर छूने चाहिए, इस दिन गाय को गले लगाना चाहिए, इस दिन गौमूत्र घर में लाकर उसे घर में छिड़काव करना चाहिए, व्यापार में, ऑफिस में छिड़काव करना चाहिए। इस दिन आपके लिए बहुत अच्छा है गाय को अपने गले लगाकर अपने मन की बात गाय को कहना। अगर जीवन रुक सा गया है, अगर आप सब आपको छोड़कर चले गए हैं, धन खत्म हो गया है, आप कर्जे में डूब गए हैं, लाइफ आपकी कहीं पर रुक गई है, आप बीमार हैं, आप पर उधार है, आपका मन टूट गया, आपके रिश्ते टूट गए, आपका प्रेम विवाह खत्म हो चुका है, आपका जीवन खत्म हो चुका है और आपको लगता है इसके आगे की कोई आस नहीं है, तो एक सफेद रंग की गाय और बछड़ा गौशाला जाकर अपने घर बुलवा कर लेकर आइए पंडितों को कहकर, और अपने घर की चौराहे, अपने घर की जो चौखट है उस पर गाय को रखकर गर्म पानी से स्नान करवा दीजिए। जब गाय के शरीर से पानी लगकर आपकी चौखट पर गिरेगा तो कितने भी कष्ट, तकलीफें, परेशानियां क्यों ना हो, सब एकदम छूमंतर हो जाएंगी और आपको इन सब चीजों से छुटकारा मिलेगा। गाय आपके हो सकता है घर की चौखट पे रुके ही ना। अब देखिए, हर कोई तो ये संभवता कर नहीं सकता। राखी जी इसका एक और उपाय बता दीजिए। अब अगर कोई सिक्स फ्लोर पर रहता है तो गाय लेकर कैसे चढ़ेगा, लेकिन ये उनके लिए बता रही हूँ जो गांव देहात में हैं या ग्राउंड फ्लोर पर हैं, इंडिविजुअल हाउस में रहते हैं, तो उपाय मुश्किल है पर असरदार बहुत ज़्यादा है। अगर गाय और उसका बछड़ा वहाँ आ जाए और आप उसे गर्म पानी से नहलाकर फिर उसका श्रृंगार कर दें, उसे कपड़े पहना दें, उसे सजा दें, उसे पायल दें, उसे मोर पंख लगाएं और बहुत सारा चारा खिलाकर उसे विदा करें, तो आपके सब बंद रास्ते खुल जाएंगे। अगर आप ये ना कर सके तो आप मिट्टी की या चांदी की गाय लेके गौशाला में चले जाइए और गाय की पूरे शरीर से उस गाय, मिट्टी की गाय को छुआ दीजिए और घर लाकर उस मिट्टी की गाय को नहलाकर उसके साथ फिर उसका चारा, श्रृंगार, उसे गौशाला जाकर छोड़ आइए। देखिए, अगर आप करना चाहेंगे तो लाखों उपाय करने के लिए हैं, जहां चाहा है वहां रहा है। लेकिन अगर आप कहें कि राखी जी हम तो ये भी नहीं कर सकते, हम तो ये भी नहीं कर सकते, तो चलिए कुछ भी नहीं कर सकते तो एक आसान उपाय बताते हैं। आप गाय के पैर के नीचे की मिट्टी को लाकर कांच की शीशी में लाल रंग के कपड़े में बंद कर कर अपने घर की मंदिर में रख लीजिए, तिजोरी में रख लीजिए, लेकिन मंदिर में रखेंगे तो अच्छा है। और उसके सामने बैठकर रोज कृष्ण चालीसा पढ़िए और कृष्ण जी से कामना कीजिए कि मेरी ये तमन्ना है, मेरी ये परेशानी है, मेरी ये प्रॉब्लम है, और इस तमन्ना, इस परेशानी, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए और मेरी मदद कीजिए। भगवान आपको राह दिखाएंगे और आपके काम अपने आप ऑटोमेटिकली बनने शुरू हो जाएंगे। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं गोवर्धन की, जो पूजा एक्चुअली सबके घर में नहीं होती, लेकिन अगर आपकी कोई ज़मीन या प्लॉट नहीं बिक रहा तो आज के दिन एक मिट्टी का बड़ा सा मटका लेकर उसके अंदर गाय का दूध, गाय के दूध का बना दही, गाय का घी, गोमूत्र और गाय का गोबर भर दीजिए मटके के अंदर, थोड़ा थोड़ा थोड़ा। उसके ऊपर लगा दीजिए एक लाल रंग का कपड़ा, उसको लाल धागे से बांध दीजिए। और जो प्लॉट आपका बिक नहीं रहा, गोवर्धन वाले दिन, अन्नकूट वाले दिन गड्ढा खोद कर उसके अंदर इसे दबा दीजिए और ऊपर से ढक्कन को बंद कर दीजिए, मतलब ऊपर से मिट्टी को ढककर पूरा बंद कर दीजिए। आप यकीन नहीं मानेंगे कि छः महीने के अंदर वो प्लॉट आपका बिक जाएगा। लेकिन ये उपाय केवल और केवल प्लॉट के लिए किया जा सकता है, इस उपाय को घर के लिए नहीं किया जा सकता, क्योंकि मटकी को जमीन में दबाना है। अगर आपके घर के अंदर बहुत ज़्यादा तकलीफ परेशानी हो रही है तो गोबर धन के गोबर, गाय के गोबर के छोटे छोटे से अपने आप बना लीजिए दीपक, या नहीं बना सकते तो किसी से ऑर्डर देके बनवा लीजिए, और उसके उपले लाकर गोवर्धन वाले दिन, अन्नकूट वाले दिन अपने घर के मुख्य दरवाजे पर दोनों दिए रखकर उसमें घी डालकर कृष्ण का नाम लेकर ये दिए जलाना शुरू कर दीजिए। इससे आपके कष्ट और तकलीफें दूर होंगी। पीपल के पेड़ की सात परिक्रमा करिए, लेकिन उल्टी एंटी क्लॉकवाइज परिक्रमा करिए और भगवान से कामना करिए कि आज कुदरत का दिन है, आज हरि विष्णु का दिन है, आज कृष्ण का दिन है, आज कुदरत और प्रकृति का दिन है। मैं अपने कष्ट और तकलीफें आज इस पीपल के पेड़ के साथ उल्टा घूमकर बांध कर जा रहा हूं। भगवान मुझे मेरे कष्टों और तकलीफों से तुरंत छुटकारा दिला दीजिए। गोवर्धन अन्नकूट पूजा वाले दिन कड़ी चावल खाने का या छप्पन भोग भगवान को लगाने का विशेष महत्व है। इतना सब ना भी कर सके तो आप केवल और केवल मक्खन मिश्री और उसके अंदर तुलसी दल मिलाकर भगवान को भोग लगा दीजिए, भगवान बेहद खुश होंगे। आज एक छोटे से बच्चे को आप जरूर कुछ मीठा खिला दीजिए और ज्यादा कुछ नहीं कर सकते तो कृष्ण चालीसा पढ़ लीजिए, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करिए। घर में अगर लक्ष्मी का आगमन चाहते हैं तो आज के दिन आपको घर में सत्यनारायण भगवान की कथा अवश्य करनी चाहिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन चलते चलते कहूंगी कि आप मेरे फेसबुक पेज को जरूर LIKE करें जिसमें वीडियोस आपको देखने के लिए मिल रही हैं, जहां मैं गोवर्धन से जुड़ी एक और खास बात आपको बताऊंगी। इंस्टा पर मैं आपको रोज सुबह सात बजे से पहले वीडियो बताती हूं और गोवर्धन पर्वत से जुड़ी कहानी फाइव मिनट स्टोरी चैनल पर आपको पता चलेगी। अपने माता-पिता को खूब प्यार कीजिए, खूब खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए, परिवार के साथ सुखी रहिए। आपका भला हो, आपके परिवार का भला हो, दुनिया का भला हो, ऐसी कामना कीजिए। और बेहद ज़्यादा परेशान है, बेहद ज़्यादा परेशान है, शादी ही नहीं हो रही आपकी, तो गौमूत्र लाकर गोवर्धन वाले दिन, अन्नकूट वाले दिन आप उस गौमूत्र को पानी में डाल के स्नान कर लीजिए। बहुत बदबू आएगी आपको, अलग तरह की आपके अंदर से फ्रेगनेंस आएगी, लेकिन आपके सारे बंद रास्ते खुल जाएंगे। इस उपाय को जरूर कर लें। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी जिंदगी के अंदर आएगा जबरदस्त बदलाव।